Hello parents and my dear students, how are you? I hope you are safe and healthy. I am your Hindi teacher. Welcome to the online class of Hindi for UKG. I hope आप सब भी अपना previous work complete कर चुके होंगे. आईए बच्चों, हम आज का class work start करें. आज हम सबसे पहले चैप्टर फाइव आज की मात्रा पार्ट से रीडिंग करेंगे. चलिए. आज हम रीडिंग करेंगे sentences की. ठीक है बटा? तो हम शुरू करते हैं. मेरे साथ साथ आप भी repeat करना. मेरे साथ साथ. स आ वन सावन ए आ ये आ आया. सावन आया. बर स आ ते बरसाथ ले आ ये आ लाया. के आ ले आ काला. काला काला. ब आ देले बादल उम्र आ उम्रा. बर आ बड़ा. म ज आ मजा. म ज आ मजा. ए आ ये आ. आया. बड़ा मजा आया. बर आ बड़ा. म ज आ मजा. ए आ ये आ. आया. बड़ा मजा आया. ब आ है रे बाहर आ. बाहर आ. छ आ ते आ छाता ले आला. छाता ला. स आ थे सात कर आ गर जे कागज. सात कागज ले आला. सात कागज ला. ने आ वे नाव. बे ने आ बना. नाव बना. पे आ ने इपानी. पर आ ने इपानी. पर पर चले आ चला. पानी पर चला. अब नीचे आ जाईए, नीचे एक वाली सेंटेंस हम रिट करेंगे से आ गेर सागर आ से आ गेर सागर ए आ आ सागर आ के आ गेजे कागज के आ गेजे कागज के ले में कलम दे वे आते दवात ले आ ला कागज कलम दवात ला से आ फे साफ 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 अक्षर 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 बन आ बना साफ साफ अक्षर बना दव आ ते दवात उठ़ आ उठा, पे आठे पाट शे आले आ शाला पाट शाला जा, दवात उठा पाट शाला जा, तो अब आपको आ की मात्रा के साथ रीडिंग करनी आ गई होगी बेटा, ठीक है? चलिए एक बार फिर से हम शुरू से रीड करते हैं सावन आया, बरसात लाया, काला काला, बादल उम्रा, बड़ा मज़ा आया, बढ़ा मज़ा आया, बाहर आ, छाताला बाहर आ, छाताला, कागज साथ कागजला, नाव बना, पानी पर चला, सागर आ, कागज कलम दवातला, साफ साफ अक्षर बना, साफ साफ अक्षर बना, दवात उठा, पाटशा लाजा, दवात उठा, पाटशा लाजा, ऐसे ही आप इसको बार बार रीड करेंगे, ठीक है बटा, समझा गी आपको, चलिए, अब हम अपना रिटर्न वर्क करते हैं, आज के रिटर्न वर्क में हम करेंगे, प्रशनों के उत्तर लिखो, क्या करेंगे, प्रशनों के उत्तर लिखो, यह हमारा आज का रिटर्न वर्क है, तो सबसे पहले हम, अपनी कॉपी में, लेफ्ट साइड में, टॉप पे आज की डेट लिखेंगे, कॉर्णर में आज डेट है 18 जुलाई 2020 फिर यहाँ पे हम लिखेंगे क्लास वर्क आज का क्लास वर्क फिर मैंने लिखा है फास्ट लाइन में प्रशनों के उत्तर लिखो प्रशनों के उत्तर लिखो और यहाँ पर कुछ प्रशन मैंने लिखे हुए है जैसे कि प्रशन वन आप मेरे साथ साथ रिपीट भी करते जाएए प्रशन वन सावन क्या लाया और यह मैंने कोश्चन मार्क लगाया है प्रशन चिन ठीक है बटा? ऐसे प्रशन लिखने के बाद हमें यह प्रशन चिन लगाना होता है तो पहला प्रशन है सावन क्या लाया? तो सावन क्या लाया है? हम इसका उत्तर लिखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में हम इसका उत्तर लिखेंगे सावन क्या लाता है? जब सावन आता है तो सावन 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 बरसात, बरसात लाया, सावन बरसात लाया, सावन क्या लाया? सावन बरसात लाया सावन क्या लाया सावन बरसात लाया फिर इसके बाद मैंने सैकंड कोशन लिखा है सैकंड प्रशन में क्या है कर ये आक्या ला क्या ला जब बरसात होती है तो हम क्या लाते है याद करो आप क्या ला छाता ला छ आ त आ छाता ल आ ला छाता ला क्या ला छाता ला प्रशन है क्या ला उसका उत्तर हमने लिखा है छाता ला मेरे साथ साथ रिपीट करते जाएए और अपना वर्ग भी करते जाएए क्या ला छाता ला इसके बाद मैंने प्रशन थ्री लिखा है प्रशन थ्री क्या बना क्या बना तो इसका उत्तर हम क्या लिखेंगे? जब बारिश होती है तो बच्चे क्या बनाते है? जब बारिश होती है तो बच्चे नाव बनाते हैं तो हम इसके उत्तर लिखेंगे न, आ, व, नाव, ब, न, आ, बना, नाव बना, क्या बना, नाव बना, प्रशन है, क्या बना, उत्तर लिखेंगे, नाव बना, ये तीनों प्रशन आपको अपनी नोटबुक में करने हैं, ठीक है बटा, चलिए, हम फिर से रिपीट करते हैं, तो आज का हमारा वर्क है, प्रशनों के उत्तर लिखो, और पहला प्रशन है, सावन क्या लाया, सावन क्या लाया, सावन बरसात लाया दूसरा कोशन है क्या ला उसका उत्तर है छाताला प्रशन थ्री है क्या बना प्रशन थ्री में हमने क्या लिखा है क्या बना इसके उत्तर में हमने लिखा है नाव बना क्या लिखा है हमने नाव बना तो ये तीनों प्रशनों के उत्तर हमने लिख दिये हैं प्रशनों के उत्तर लिख दिये हैं आप इसको learn करना है और अपने next page में इसका home work करना है आपको जो classwork में मैंने कराया है यही next page में आपको homework करना है ठीक है बिटा? तो सबसे पहले हम यहाँ पर date लिखेंगे 18 July 2020 और यहाँ लिखेंगे homework HW means homework फिर हम लिखेंगे प्रशनों के उत्तर लिखो प्रशनों के उत्तर लिखो फिर एक के बाद प्रशन वन फिर उत्तर फिर प्रशन 2 फिर उसका उत्तर लिखना है फिर प्रशन 3 फिर उसका उत्तर लिखना है ऐसे करके आपको अपना classwork homework में करना है जो classwork में मैं ने कराया है वही आपको homework में करना है और इसको बार बार इसकी practice करनी है और इसको learn करना है ठीके बटा? चलिए अब आप इसको कर लीजिए पाइ बटा, ठीकेर